नमस्कार, नक्षत्र तक में आपका स्वागत है। मैं आपका ज्योतिष मित्र आदित्य द्विवेदी। जन्म कुंडली से संबंधित परामर्श के लिए, कुंडली मिलान के लिए, किसी भी प्रकार के मुहूर्त आदि की जानकारी के लिए या जीवन में चल रही समस्याओं के समाधान के लिए, खराब ग्रह दशाओं के उपाय के लिए, रत्न और रुद्राक्ष आदि की जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। संस्थान में अब आपको ज्योतिष का कोर्स भी मिल जाएगा। इसके लिए आप हमारा ऐप नक्षत्र तक गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। इस कोर्स में आप ज्योतिष के ए से शुरू करके जेड तक जा सकते हैं, यानी बेसिक से एडवांस तक के सारे आपको लेसन स्टेप बाय स्टेप मिलते हैं, जो कि एक क्रमबद्ध तरीके से होते हैं, जहां ज्योतिष के पीडीएफ नोट्स भी आपको मिलते हैं और लाइव क्लासेस की रिकॉर्डिंग भी मिलती है। डाउट्स वगैरह के लिए भी वीडियोज आपको मिलते हैं। जूम क्लास से लाइव जोड़ करके मैं आप लोगों के शंकाओं का समाधान भी करता हूं।
सूत्र नंबर एक आप लोग लिखिए, अगर किसी कुंडली में चंद्रमा पंचम भाव या लाभ भाव में हो और उसके ऊपर शुक्र की दृष्टि हो, ये पहला सूत्र अलग है, इसके बाद जो सूत्र आएंगे वो एक दूसरे से मैच करेंगे। चंद्रमा जो है, अब इसी कुंडली में देखिए, चंद्रमा पंचम भाव में हो या लाभ भाव में हो और उसके ऊपर शुक्र की दृष्टि हो, तो व्यक्ति की कुंडली कितनी ही खराब क्यों नहीं होगी, जीवन में अचानक से धन लाभ का अवसर मिलेगा। एक बार धन लाभ का अवसर काफी अच्छा आएगा जीवन में। चंद्रमा पंचम में हो या लाभ भाव में हो, उसके ऊपर शुक्र की दृष्टि हो। शुक्र क्या है? भोग विलास है, और चंद्रमा और सूर्य तो नैसर्गिक रूप से राजयोग के कारक ग्रह हैं। तो जीवन में कभी ना कभी कोई ऐसा अवसर आएगा जब व्यक्ति अच्छा धन कमा ले। और इसमें आज के परिप्रेक्ष्य में देखें तो यह धन शेयर, सट्टा और लॉटरी से हो सकता है, क्योंकि पंचम भाव शेयर, सट्टा और लॉटरी से संबंधित है। इसी में आगे एक चीज और जोड़ लीजिएगा, चंद्रमा हो पंचम में या लाभ में, शुक्र की दृष्टि हो, लेकिन इस स्थिति में चंद्रमा जितना बलवान होगा उतना ही अच्छा धन योग बनेगा। अभी मैं इसको समझाऊंगा। चंद्रमा जितना बलवान होगा उतना ही अच्छा योग बनेगा। अब आप लोगों के रेफरेंस के लिए एक डेट ऑफ बर्थ है, आप लोग चाहें तो स्वयं भी नोट कर सकते हैं या मैंने सामने कुंडली बना रखी है। इनका डेट ऑफ बर्थ है सात जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर, सेवन जुलाई 1971, दस बज के तीस मिनट का इनका जन्म है दिल्ली का। सामने कुंडली दिख रही है यहाँ पे, ये इनका डेट ऑफ बर्थ है, सात जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर, दस बज के तीस मिनट दिल्ली का जन्म है। यहाँ पर पांच नंबर की गिनती है तो सिंह लगन इनकी हो गई। लग्नेश लाभ भाव में बैठा हुआ है। लग्नेश का लाभ भाव में होना बहुत ही अच्छा योग है। किसी भी कुंडली में कभी भी विश्लेषण करेंगे तो पहले लग्न को और लग्नेश को देखना है, क्योंकि ये सारे फलों को रिसीव करने वाला है। सारा जो भी राजयोग अच्छा बुरा है वो मिलेगा किसे? लगन को ही, लगन ही भोगता है। तो सूर्य अच्छा है, यानी इसमें जो योग बनेंगे राजयोग अभी जिसका हम विवेचन करने वाले हैं उसका पूरा फल यहाँ पे मिलेगा। सूत्र मैंने बताया कि चंद्रमा पंचम भाव में हो या लाभ भाव में हो, एकादश भाव में, पंचम भाव ये है, एकादश भाव ये है, इन दोनों में से किसी भाव में चंद्रमा हो और उसके ऊपर शुक्र की दृष्टि हो। यहां से देखिए शुक्र की दृष्टि है, ठीक है, जिस भाव में चंद्रमा बैठा है वहां तक शुक्र की दृष्टि यहाँ पर चंद्रमा पर है। ये जो है एक साधारण से व्यक्ति थे। ये जो है कुछ जैसे सड़क पे लोग काम करते हैं, ठेला आप लोग समझते हैं कि पता नहीं, कुछ लोग तो समझते होंगे, सड़क के किनारे कुछ लोग लगाते नहीं, वो सब्जी की दुकान लगाते हैं, कुछ लोग टिकिया, चाउमीन, बर्गर वगैरह की शॉप लगाते हैं। कुछ इसी प्रकार से इनका कामकाज चल रहा था। मतलब साधारण जीवन इनका था, साधारण तरीके से जीवन यापन कर रहे थे। लेकिन इनकी कुंडली तो अच्छी है, कुंडली अच्छी है, राजयोग है तो कभी ना कभी घटित होना ही है। अब एक तो मैं बताऊं जिस पे मैंने आपको अभी जो सूत्र लगाया उस पे फिर कुछ और योग भी बताऊंगा आपको। अब यहाँ साफ दिख रहा है कि पंचम भाव में चंद्रमा बैठा हुआ है जिसके ऊपर शुक्र की दृष्टि है। तो ये अचानक इनके दिमाग में आया, कहीं से इन्होंने देखा सुना, ये जो है लॉटरी खरीदना शुरू कर दिए। लॉटरी की टिकट और सट्टा, ये दोनों में थोड़ा थोड़ा किस्मत आजमाना शुरू किए। अब चूंकि कुंडली में योग है, पंचम भाव लॉटरी सट्टा से जुड़ा भी होता है, तो ये एक दो बार ये असफल रहे, लेकिन फिर भी इनके अंदर ललक बनी रही। एक दो बार में कुछ नहीं हुआ, लगे रहे लगे रहे। और जब एक दो बार करता है काम आदमी, दो चार छह बार कोई भी चीज, तो थोड़ा एक्सपीरियंस भी हो जाता है और थोड़ा और सोच विचार करता है। तो इनको लॉटरी से इनकी किस्मत चमकना शुरू हुई और काफी अच्छी लॉटरी निकली इनकी, कई बार निकली, सट्टा से पैसा कमाए और देखते देखते ये पूरा जो ये ठेला रखते थे इनका पूरा सा रेस्टोरेंट खुल गया। लोगों को आश्चर्य भी हुआ कि इतना धन कहाँ से आ रहा है, क्योंकि ये जन्म तिथि आप देख रहे हैं 1971 की है, यानी काफी समय पुरानी है। उस समय में लॉटरी, सट्टा और शेयर के बारे में बहुत कम लोगों को ज्ञान होता था। तो अगर कोई व्यक्ति बताए भी कि मैं यहाँ से पैसे कमा रहा हूँ तो लोग सोचेंगे ये क्या चीज है, लोगों को कम जानकारी थी। तो ये एक योग हुआ इनको, इस योग ने मतलब ये जिस व्यक्ति की आमदनी सौ रुपए हो उसकी आमदनी हजार रुपए कर दे दिन की, ऐसा योग है। उस समय के हिसाब से जो भी धन रहा होगा वो भी बहुत उत्तम रहा होगा। अभी भी यह है, अच्छा धन इन्होंने जीवन में बना लिया है। ठीक है, 1971 की कुंडली है और काफी कम एज में ही यह योग एक्टिवेट भी होता चला गया, यानी जवानी जो है इनकी युवावस्था सुख भोगने वाला धन इनको मिल गया। अब इस योग में देखिए चंद्रमा सूर्य के सम्मुख है, चंद्रमा पंचम भाव में है, सूर्य सम्मुख है, यानी चंद्रमा पूर्ण रूप से किरण से युक्त है। अब अगर यही चंद्रमा मान लीजिए कृष्ण पक्ष का हो जाता, सूर्य यहाँ बैठा होता, सूर्य यहाँ होता, सूर्य जहाँ होता है उससे दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे, सातवें भाव तक चंद्रमा में उज्ज्वलता रहती है। जब सूर्य के ठीक सामने रहेगा तो सबसे ज्यादा उज्जवल, और जैसे जैसे चंद्रमा सूर्य के पीछे जाएगा वैसे वैसे वो अस्त होता चला जाएगा। तो इस कुंडली में, उदाहरण कुंडली में आप देख रहे हैं कि चंद्रमा सूर्य के सम्मुख ही बैठा हुआ है, सूर्य यहाँ पर है और उसी के सम्मुख चंद्रमा शुक्ल पक्ष का है, तो इसलिए इनको बहुत अच्छा धन लाभ हुआ। अगर यही चंद्रमा अस्त होता तो इस कैटेगरी का धन लाभ ना हो पाता। धन लाभ, लाभ तब भी होता लेकिन इतना ना होता, यानी इसने बहुत ज्यादा इनको सुखी और संपन्न बनाया है। नोट कर लिया आपने, यानी किसी भी कुंडली में चंद्रमा बलवान हो उसके ऊपर शुक्र की दृष्टि पड़ जाए तो लाइफ को इतना धन मिलेगा कि आपका लाइफ लग्जरी से भर जाए। शुक्र लग्जरी का कारक है ना। और हर आदमी जो देखिए दुखी है, जिसके पास धन का अभाव है, साधन नहीं है, पहले गर्मी होगी, पंखे की उम्मीद आदमी करेगा कि हे भगवान एक पंखा हो जाए, पंखा आ जाएगा तो उम्मीद करेगा कूलर मिल जाता तो अच्छा रहता, क्योंकि अब पंखे वाली गर्मी नहीं हो रही है। वो मिल जाए तब इंसान उम्मीद करेगा कि शायद कभी बड़े लोगों की तरह हम हम भी एसी इस्तेमाल कर पाते। हालाँकि आज के समय में ये चीज़ें कॉमन होती जा रही हैं, लेकिन अभी भी ऐसे ही एक्सपेक्टेशन बढ़ती है। तो ये जो एसी, फ्रिज, कूलर है, साइकिल से मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल से कार, ये सब एक्सपेक्टेशन कौन पूरा करता है? इन सब का कारक शुक्र ही तो है। इस राजयोग में शुक्र को मैंने क्यों लिया है, ये मैं कारण बता रहा हूँ। व्यक्ति के पास कैश रुपया रहेगा कि नहीं, लेकिन अगर चंद्रमा पर शुक्र की दृष्टि है और चंद्रमा बलवान है, शुक्ल पक्ष में आ रहा है, जितना बलवान रहेगा किस्मत उसे इतना धन धन तो अवश्य देगी कि व्यक्ति का जीवन लग्जरी से भर जाए। दूसरे योग पे चलते हैं, इसी कुंडली में कुछ और चर्चा कर लेते हैं। एक तो ये देखिए कि लग्नेश जो सूर्य है ये और जो दशमेश शुक्र है, इन दोनों की भी युति है इलेवेंथ हाउस में। लग्नेश और दशमेश, लग्न क्या है? त्रिकोण है, जो आज तक मैं चर्चा करते आ रहा हूं कि त्रिकोण केंद्र के स्वामी की युति, ये त्रिकोण हो गया और ये क्या हो गया? केंद्र हो गया। केंद्र और त्रिकोण के स्वामियों की युति बनी हुई है, तो ये भी तो राजयोग हो गया, धन योग राजयोग कह लीजिए, लाभ भाव में बना भी है ये, तो यह योग भी बड़ा सुंदर है इस कुंडली में। ठीक है, आगे गुरु और शनि आमने सामने हैं, दोनों अच्छी स्थिति में है, दोनों ग्रह का साथ होना, आमने सामने होना अच्छा है। अगली चीज, ये जो चतुर्थ भाव का स्वामी है मंगल, वो उच्च राशि में है, छठे में तो है, उच्च राशि में है, राहु के साथ है, तो राहु के साथ होकर के नकारात्मक तो हुआ, लेकिन उच्च का होने के नाते अन्य राशि में जितना पीड़ित होता राहु से, उस हिसाब से राहु इसे पीड़ित नहीं कर पाया, मंगल उच्च का रिजल्ट दिया। इस कुंडली के दो मुख्य योग, सिर्फ एक तो चंद्रमा पे शुक्र की दृष्टि, दूसरा सूर्य और शुक्र की युति, इसी दो योग ने ही व्यक्ति के सारे जीवन को पलट के रख दिया। अब एक मैं कॉमन सूत्र बता रहा हूं जो बहुत सारी कुंडलियों पे आप एक साथ लागू कर सकेंगे, नोट करिए। सूत्र नंबर दो।
किसी भी जन्म कुंडली में, किसी भी जन्म कुंडली में चंद्रमा का चंद्रमा का संबंध चतुर्थ भाव भावेश, चतुर्थ भाव भावेश या लाभ या लाभ भाव अथवा लाभेश से बने तो भी जीवन में अचानक धन प्राप्ति के योग होते हैं। अचानक धन प्राप्ति के योग होते हैं। सीधा सा सूत्र है, लिख ले होंगे। सीधा सा सूत्र है, चंद्रमा का संबंध जोड़ा जा रहा है। अच्छा, इसमें एक चीज छूट गया, धनेश भी शामिल करिए। चंद्रमा का संबंध चतुर्थ भाव चतुर्थेश से है, लाभ से लाभेश से है, धन और धनेश से। अपने हिसाब से अपना सूत्र लिख लीजिए। वैसे तो इतना आसान कॉन्सेप्ट है, सिर्फ आप नोट कर लीजिए ताकि आपके पास डाटा रहे, लेकिन आसान है, मेमोरी में सिर्फ रहेगा तो कठिन नहीं है इस सूत्र को कैलकुलेट करना या एनालिसिस करना। चतुर्थ भाव से, एकादश भाव से, द्वितीय भाव से या इनके स्वामियों से चंद्रमा का संबंध जो है अचानक धन लाभ के योग बनाता है। अब एक कुंडली आपके सम्मुख है, इनका डेट ऑफ बर्थ मैं बोलता हूं पहले, फिर इसको जूम करूंगा। 27 अक्टूबर 67, 27th of October 1967, time of birth चौदह बज के अड़तीस मिनट, सोनीपत हरियाणा का इनका जन्म है। अब जो मैंने सूत्र आपको बताए हैं उन्हीं में से कुछ सूत्र हमें यहाँ पे लगाने हैं। पहला सूत्र देखिए क्या लग रहा है, चंद्रमा के ऊपर शुक्र की दृष्टि का सूत्र नहीं लग रहा है। चंद्रमा ना तो पंचम में है, ना एकादश में है, ना शुक्र देख रहा है, तो इसीलिए मैंने पहले सूत्र को अलग से लिखाया। दूसरे सूत्र पे हम चलेंगे और दो उदाहरण लेके समझेंगे। सूत्र क्या कहता है कि सबसे पहले आपको विचार करना है चौथे भाव का स्वामी, किसी भी कुंडली में चौथे भाव के स्वामी को देखना है। और किस किस भाव को नोट करिए। पहला क्या हो गया, चौथा भाव। दूसरा क्या है सूत्र में हमारे, एकादश भाव। और तीसरा क्या है, तीसरा है हमारा धन भाव। ये तीन भाव मैंने शामिल किया है और इसमें चंद्रमा भी शामिल है। शायद उस सूत्र में आ, मैं फिर से बोलता हूँ, मिलाएंगे आप लोग। चंद्रमा का संबंध चौथे लाभेश और धनेश के साथ हो, इसी का और विस्तार करिए। चंद्रमा का संबंध ना भी हो तो इन तीन भावों के स्वामियों का संबंध परस्पर हो।
या तो चंद्रमा से संबंध हो जाए या इन तीन भावों के स्वामियों का परस्पर संबंध हो जाए। तीन में से किसी दो भाव का ही हो, तीन के तीनों का हो जाए तो अच्छा है। तीन भावों का यानी द्वितीय भाव, चतुर्थ भाव और एकादश भाव में से किसी कम से कम दो भाव के स्वामियों का संबंध बने या तीनों भावों का बने, या इनका संबंध चंद्रमा से बने अच्छे भाव में, चंद्रमा बलवान हो वही सूत्र लागू होगा, तो जीवन में अचानक से धन के योग बनेंगे। अभी मैं लास्ट में सारे सूत्र अपने शब्दों में अक्षर सह लिखा दूंगा। इस कुंडली में देखिए, द्वितीय भाव का स्वामी ग्रह कौन सा है? गुरु है। द्वितीय भाव का स्वामी गुरु हुआ। किसी भी कुंडली में आप द्वितीय भाव का स्वामी निकाल लीजिए। फिर चतुर्थ भाव का स्वामी निकालिए। चतुर्थ भाव का स्वामी इस कुंडली में कौन है? शुक्र है। ये सब तो आपको बेसिक वीडियो देख के, और मैंने एक वो दिया था प्रैक्टिस सेट, उसको भर के आप लोग जिनका एकदम से बेसिक लेवल है वो इसे जान सकते हैं। लाभ भाव का स्वामी कौन है इस कुंडली में? गुरु है। ये तीन ग्रह हमें मिले। क्या इनमें से किसी का संबंध मजबूत चंद्रमा के साथ बन रहा है? चंद्रमा के साथ नहीं बन रहा है। ये सूत्र यहीं छूट गया। इसी सूत्र के विस्तार में चलेंगे। क्या ये जो तीन भाव हमारे आए हैं, तीन भाव के स्वामी गुरु शुक्र गुरु, क्या इनका संबंध कहीं परस्पर बन रहा है? इसको देखेंगे क्या इनका संबंध बन रहा है कि नहीं। राकेश द्विवेदी जी, आप अनम्यूट करिए अपने आप को। हाँ, आप सही बोल रहे हैं, आपकी आवाज थोड़ा कट रही है लेकिन आप सही बोल रहे हैं। इसमें देखिए शुक्र और गुरु की युति बन रही है, सिंह राशि में बन रही है।
जी।
अब म्यूट कर लीजिए अपने आप को। आज वाले विषय में हम देखते हैं कि यहाँ पे फॉर्चुनेटली बड़ा अच्छा संयोग बना कि धन भाव का स्वामी और लाभ भाव दोनों का ही स्वामी गुरु हो गया है और चतुर्थे शुक्र के साथ बैठा है, वो भी अच्छे भाव में बैठ गया। छह में हो, आठ में होता, बारह में होता, तब यह योग कमजोर हो जाता। चूंकि छह आठ बारह में नहीं है, त्रिकोण यहाँ पर केंद्र में ही बना है, लगन पे इन दोनों की दृष्टि भी जा रही है, दोनों शुभ ग्रहों की, जो राजयोग बना रहे हैं, तो यहाँ पे द्वितीयेश और चतुर्थेश की भी युति है और चतुर्थेश और लाभेश की भी युति है। हालांकि इनके दाम्पत्य जीवन में परेशानी रही होगी, पत्नी के स्वास्थ्य वगैरह को लेकर के या दाम्पत्य जीवन में कठिनाई रही होगी, क्योंकि सप्तम भाव का जो स्वामी सूर्य है वह नीच राशि में है और सप्तम भाव में दो विरोधी ग्रह बैठे हुए हैं। लेकिन धन का योग इन दोनों ग्रहों ने बनाया और इनको धन की प्राप्ति हुई। इनके साथ क्या कहानी हुई मैं आपको बता देता हूं। इनके साथ कहानी ऐसी हुई कि बचपन में ही इनके माँ की हो गई मृत्यु। जब ये छोटे थे तभी इनकी माँ की मृत्यु हो गई। लगभग उस समय इनकी आयु रही होगी तीन से चार वर्ष की, माँ की मृत्यु हो गई। पिताजी ने दूसरा विवाह कर लिया और पिताजी ने इनको पढ़ाया लिखाया, बड़े तो किए ही, लेकिन कुछ बहुत विशेष ध्यान नहीं दिए। जब ये सयाने हो गए, बालिग उम्र के हो गए, पच्चीस छब्बीस साल की आयु के करीब में, तो इनके मामा जी एक बार इनसे मिलने आए। इनके मामा जी यानी इनकी जो माता जी की मृत्यु हुई थी उनके भाई यानी सगे मामा जी इनसे मिलने आए। हालांकि ये कभी मामा के घर गए नहीं थे, माता की मृत्यु हो गई तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा अगर मृत्यु हो गई तो उतने ज्यादा संबंध रह कहाँ जाते हैं। ऊपर से जब पिता ने दूसरी शादी भी की तो जो दूसरी माँ आई होंगी वो तो अपने मायके से मतलब रखेंगी, और ये छोटे थे तो उतना मामा और नाना नानी से पहचान भी नहीं हुआ रहा होगा, तो बहुत ज्यादा मतलब नहीं रह गया था। अब देखिए किस्मत का खेल, इनके मामा जी इनसे मिलने आए, इनसे मुलाकात हुई और इनके मामा जी ने कहा कि तुम अपनी माता के मृत्यु का प्रमाण पत्र लेके चले आओ घर पे कभी। पूरी बात इनको बताए समझाए कि जो हम भाइयों का हिस्सा है उसमें तुम्हारी माता जी का भी हिस्सा है भैया, अब हम लोगों का हो रहा है बंटवारा, तो अपनी माँ का हिस्सा चूंकि वो उनकी मृत्यु हो गई है तो मिलेगा इनको, तो ये अपनी माँ का हिस्सा लेने गए और डेट ऑफ बर्थ देख रहे हैं सिक्सटी सेवन का है इनका, यानी कि उम्र इनकी अच्छी खासी हो चुकी है, तो यानी काफी समय पहले इनको यह धनराशि मिली होगी। इनको चालीस लाख रुपए ननिहाल से मिले।
ये धन योग जो इन दोनों ग्रहों की युति से था, ये अचानक इनको धन का लाभ कराया। पिछले वाले उदाहरण में हमने देखा था कि चंद्रमा यहाँ बैठा हुआ था तो पंचम भाव शेयर सट्टा लॉटरी का होता है, तो कहीं ना कहीं उसमें लॉटरी का कनेक्शन था। और हम इसमें देख रहे हैं कि शुक्र का संबंध कहाँ से है, चतुर्थ भाव से है, तो कहीं ना कहीं इस पैसे में माँ की भूमिका शामिल दिखाई दे रही है। तो जब भी द्वितीय भाव, चतुर्थ भाव या लाभ भाव के स्वामियों का संबंध मजबूत चंद्रमा से बनेगा, तब चंद्रमा वाला उदाहरण मैंने पहले देख लिया, या फिर चंद्रमा का संबंध शुक्र से, या तीसरा सूत्र साधारण सा सूत्र है, कोई दिमाग लगाना नहीं है, कोई भी कुंडली सम्मुख आ जाए, द्वितीय भाव, चतुर्थ भाव और एकादश भाव के स्वामियों को नोट करिए, इनके संबंध को देखिए। संबंध कब बनेंगे इस पे मैंने वीडियो में बताया है, अभी पिछले एक दो क्लास पहले बताया हूँ, और जो वीडियो लेसन पड़ा है उसमें भी बताया हूँ। तीसरा एग्जाम्पल है हमारा, इसमें आप लोग अपने आप जान जाएंगे। यही सूत्र इसमें भी लगाना है। पहले मैं इनका डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को बता देता हूँ, 28 अगस्त 1977, 28 ऑफ अगस्त 1977। टाइम ऑफ बर्थ है इक्कीस बज के इक्कीस मिनट, यानी रात को नौ बज के इक्कीस मिनट, अजमेर का इनका जन्म है। कुंडली आप लोगों के सम्मुख है, इसमें हम लोग विचार करते हैं। पहले लगन देख लीजिए, मेष लगन की कुंडली है। कहीं भी जब भी आप बोलना शुरू करेंगे प्रेडिक्शन, इसमें से तो ज़्यादातर लोग भविष्य में हमारे ही संस्थान में बोलेंगे, एम्प्लॉय रहेंगे। मेष लगन है और इनकी कुंभ राशि है। सबसे पहले ये बोलना चाहिए कोई भी कुंडली देखते समय। चंद्रमा जिस राशि में होता है व्यक्ति की राशि वही होती है, नोट कर लीजिए। किसी भी राशि में चंद्रमा होगा वही व्यक्ति की राशि होगी। ज्यादातर लोग इस बात को जानते हैं, बेसिक वाले नहीं जानते हैं तो नोट कर लें। अब आ जाते हैं अपने विषय पर, उसी चीज पे, सूत्र पे। यहाँ पे आप देखिए सूत्र को हमें लगाना है। पहले हम द्वितीय भाव, चतुर्थ भाव और एकादश भाव के स्वामियों को नोट कर लेते हैं। इस कुंडली में द्वितीय भाव का स्वामी कौन सा ग्रह है? शुक्र है। द्वितीय भाव में दो नंबर की गिनती लिखी है। दो नंबर की गिनती का मतलब कौन होता है? शुक्र।
चतुर्थ भाव को नोट करिए, चतुर्थ भाव में कौन सी गिनती है? चार नंबर। चार का स्वामी कौन होता है? चंद्रमा होता है। और तीसरा भाव हमने कौन सा लिया है? लाभ भाव लिया है। यहाँ पे देखिए द्वितीय भाव का स्वामी कौन सा ग्रह है? शुक्र है। और लाभ भाव का स्वामी शनि है और शुक्र शनि की युति चतुर्थ भाव में हुई है। बन गया ना योग? बन गया राजयोग। चलिए अब किसी को लाते हैं सम्मुख, उनसे पूछते हैं। सुभाष चंद्र शर्मा जी अपने आप को अनम्यूट करिए।
हाँ जी सर।
बताइए ये जो सूत्र अभी हमने पढ़ा उसका यहाँ पर कहाँ योग बन रहा है?
चतुर्थ भाव में
चतुर्थ भाव में शुक्र और चंद्रमा की युति।
शुक्र और शनि का
हाँ, शुक्र और शनि का।
शनि का।
अच्छा, एक चीज आप लोग ध्यान दीजिएगा, जब शुक्र और शनि की युति हम नॉर्मली देखते हैं तो यह बहुत अच्छा नहीं माना जाएगा, क्योंकि दोनों के तत्व ठीक नहीं है एक दूसरे के साथ। शुक्र भोग है और शनि वैराग्य है। इनकी पहले हम कहानी बता देते हैं आप लोगों को। इनके पास था कुछ नहीं, साधारण जीवन था, साधारण घर मकान और गाड़ी वगैरह भी नहीं था कि इनके पास फोर व्हीलर वगैरह हो। पुरानी मोटरसाइकिल वगैरह से ये चलते थे। देखने में ठीक ठाक थे, सुंदर थे, स्मार्ट थे, बातचीत में निपुण थे, मतलब व्यक्तित्व शारीरिक रूप से अच्छा था। साधन संपन्न नहीं थे, धन नहीं था, लेकिन व्यक्तित्व इनका ठीक ठाक था। हुआ क्या, इनका प्रेम संबंध स्थापित हुआ किससे? एक आ, क्या बोलते हैं, ईसाई, मतलब अंग्रेजी महिला से, ईसाई महिला से ये प्रेम संबंध में आए। उस महिला को इनसे प्रेम हुआ, दोनों ने विवाह किया और उस महिला की कई संपत्तियां, कुछ होटल और रेस्टोरेंट थे, और उससे शादी के बाद इनका यह धन योग या राजयोग कहें वो जागृत हुआ और फिर उसके बाद पूरे जीवन भर ये सुख और सम्मता संपन्नता पूर्वक जीवन यापन कर रहे हैं।
यहाँ भी शुक्र सप्तम का स्वामी है,
पहले शुक्र सप्तम का स्वामी है, विवाह से संबंध जोड़ दिया।
इसलिए स्त्री का तो आना आना ज़रूरी हो गया।
इस स्त्री देखिए संबंध आपने ढूंढ लिया, जैसे दो कुंडलियों में निकला यहाँ पर भी निकलता हुआ आ रहा है। अच्छा, अब यहाँ पे एक चीज और दिख रहा है।
ये शनि चतुर्थ भाव में है, किसकी राशि में है? चंद्रमा के।
चल
और चंद्रमा कहाँ है? शनि की राशि में है।
चल
तो चतुर्थेश और लाभेश का स्थान परिवर्तन भी तो हुआ है। जैसे आप लोगों ने एक योग देखा इसमें, मैंने दो योग देखे, उसी सूत्र के दो योग हैं।
जी जी ठीक है।
संबंध बनने का मतलब सिर्फ साथ होना ही तो नहीं है ना। आप अपने आप को अब म्यूट कर लीजिए।
ठीक बात।
संबंध बनने का मतलब है कि वे दोनों ग्रह एक दूसरे के साथ हों, युति में हों, एक दूसरे की राशि में हों, एक दूसरे पर दृष्टि डाल रहे हों। चार प्रकार से संबंध बताया गया था। तो सबसे प्रबल संबंध तो होता है जब साथ में हो या एक दूसरे की राशि में हो, तो ये दोनों सबसे प्रबल है। तो यहाँ पे दोनों सबसे प्रबल वाला संबंध बना है। समझ रहे गए आप लोग ना? दो दो संबंध, सिर्फ एक आपने देखा, जिन लोगों ने दोनों देख लिया था वो लोग जो है मेडल के पात्र हैं, उन लोगों को हम 31 अप्रैल को पुरस्कृत करेंगे। 31 नहीं, 30 अप्रैल को। 30 अप्रैल दिन रविवार को जिन लोगों ने दोनों योग देख लिया था वो लोग हमारे घर पे आएंगे और उनको हम पुरस्कृत करेंगे, और साथ में आप लोग दस बीस हजार रुपए लेके आएंगे पुरस्कार में, वही रुपया आप लोगों को हम भेंट करेंगे जो आप लेके आएंगे। तो जिसको जितना बड़ा पुरस्कार चाहिए उतना ज्यादा लेके आ जाएगा। 30 तारीख को यहाँ ऑफिस में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। साल बीत गया, फाइनेंशियल ईयर बीत गया, मार्च बीत गया ना, अब नया फाइनेंशियल ईयर है। तो साल भर जिन लोगों ने अच्छा प्रदर्शन किया है, अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, टाइम से आना, टाइम से जाना, ढंग से बातचीत करना, अपना काम ढंग से सब कुछ करना, उनको पुरस्कृत किया जाएगा, मेडल दिया जाएगा, अवार्ड दिया जाएगा। तो पांच छह अवार्ड हैं, सब लोग बैठे हैं, अवार्ड किसको क्या मिलना है, किसका किसमें नाम है, हम सब छिपा के बैठे हैं, किसी को बताए नहीं है। पच्चीस तीस लोग हैं स्टाफ में सब मिला के। तो उसका भी वीडियो हम डालेंगे यूट्यूब पे, आप लोग देखिएगा। अच्छा, अगर यही मान लीजिए शुक्र और चंद्र, शुक्र और शनि का संबंध यहाँ के बजाय छठे भाव में आठवें में होता और बारहवें में होता, तब क्या होता? तब पहली संभावना तो ये थी कि जिससे इनका विवाह होता वो औरत हो सकता है पहले से डाइवोर्स ही रही हो, उनके पहले से विवाह हुए रहे हो, क्योंकि छह आठ बारह में गया है, क्योंकि इनका विवाह हुआ तभी ये राजयोग लागू हुआ है, तो चतुर्थ सप्तम भाव से संबंधित कुछ परेशानी के कारण ही विवाह होता।
तो अगले स्त्री का अपना जो है दाम्पत्य से अलगाव हुआ हो या इन्हीं का अलगाव हुआ रहा होता, पहली शर्त। दूसरी यह होती जिस हिसाब से इनको धन मिला उससे आधे से भी कम धन मिलता, वो भी क्योंकि लगन से छठा, लगन से आठवां, लगन से बारहवां, तो उस स्तर का सुख नहीं मिलने वाला था, मिल जाता। तीसरा ये होता कि जब इन्होंने उस अंग्रेजी महिला से विवाह किया तो धन का एंजॉयमेंट और मैरिड लाइफ दोनों को बहुत अच्छे से ये एंजॉय कर रहे हैं। यानी धन तो मुख्य रूप से उस महिला का ही है ना, पति होने के नाते इनका भी अधिकार हुआ, मिल जाएगा, पा जाएंगे, कोई रोक टेक टोक नहीं है। लेकिन अगर यही छह आठ बारह में होता तो विवाह के बाद उनको उस संपत्ति का, धन के मामले में दखल देने का अधिकार उतना अधिक वह महिला ना देती, जिसके कारण से विवाद हो करके हो सकता है कि इनको कुछ संपत्ति दे करके वह फिर इनसे पीछा भी छुड़ा लेती। क्योंकि अच्छे भाव में बना है इसलिए इसका पूर्ण सुख है। यानी छह आठ बारह में यही योग बनेगा तो जितने भी फल हैं सब में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ संताप अवश्य पैदा हो जाएगा। इनको पहला सुख क्या मिल गया? स्त्री का मिल गया। भाई धन का ही सुख नहीं मिला, होटल के ही मालिक नहीं हुए, एक स्त्री का साथ भी, जीवन संगिनी भी तो मिल गई इनको। तो उस जीवन संगिनी जो जो इनको मिला उन सब में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ परेशानी आती अगर ये छह आठ बारह में बना हो।